किसान भाइयों नमस्कार, मैं विपिन सिंह आप सभी भाइयों का आपके अपने चैनल INDIAN FARMING GYAN में एक बार फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, कई किसान भाइयों ने कमेंट किया है कि क्या हम धान के खरपतवार नाशक नोमिनी गोल्ड या अडोरा का प्रयोग खरपतवार नियंत्रण के लिए यूरिया के साथ मिलाकर भी छिट्टा लगाकर कर सकते हैं। यदि कर सकते हैं तो उसके लिए कितनी मात्रा लें। तो चलिए किसान भाइयों, आपके कमेंट को ध्यान में रखते हुए आज हम इसी मुद्दे पर बात करते हैं कि नॉमिनी या अडोरा का इस्तेमाल स्प्रे न करके यूरिया के साथ मिलाकर भी कर सकते हैं कि नहीं। पूरी जानकारी के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखें। जो भाई चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें। किसानी से संबंधित नया वीडियो यूट्यूब पर सबसे पहले देखने के लिए वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर भी करें। किसान भाइयों, जैसा कि नोमिनी गोल्ड और अडोरा धान के खरपतवार की दवा है, इसमें बिस्पायरीबैग सोडियम दस प्रतिशत या अस्सी रसायन होता है। इसका इस्तेमाल हम स्प्रे के रूप में धान के खरपतवारों के ऊपर करते हैं, लेकिन कभी यूरिया आदि के साथ मिलाकर नहीं करते हैं। वहीं टू फोर डी का इस्तेमाल हम स्प्रे के रूप में भी कर लेते हैं और यूरिया में मिलाकर भी दे देते हैं। दोनों स्थिति में टू फोर डी बढ़िया रिजल्ट देती है और खरपतवारों का अंत कर देती है। अक्सर किसान जब नॉमिनी या अडोरा का स्प्रे अपनी धान की फसल में करते हैं और उसी समय बारिश हो जाती है तो दवा पौधों से धुलकर ज़मीन पर चली जाती है। तो किसान अक्सर यह प्रश्न करते हैं कि दवा तो खेत में ही है तो काम तो करनी ही चाहिए, लेकिन कुछ दिन बीतने के बाद पता चल जाता है कि दवा पत्तियों से धुलकर ज़मीन पर जाने पर रिजल्ट जीरो हो जाता है और दवा फिर से डालनी पड़ती है। नॉमिनी या अडोरा डालने के बाद कम से कम चार से छः घंटे का साफ मौसम होना ज़रूरी होता है। चार से छः घंटे में खरपतवार पत्तियों पर पड़े हुए दवा का बहुत अच्छी तरह से अवशोषण कर लेते हैं और कुछ दिन बाद खरपतवारों का अंत हो जाता है। किसान भाइयों, खरपतवारों के ऊपर नॉमिनी या अडोरा का जब हम स्प्रे करते हैं तो पत्तियों के रोमछिद्र को दवा बंद कर देती है, जिससे पौधा भोजन तो बनाता है और खाता भी है, लेकिन उत्सर्जन नहीं कर पाता है, क्योंकि पौधों में प्राणियों की तरह उत्सर्जी अंग नहीं होते हैं। अतः पौधे अपने उत्सर्जी पदार्थ पत्तियों के माध्यम से ही निकालते हैं। दवा डालने के बाद खरपतवारों के पत्तियों के रोमछिद्र बंद होने के कारण उत्सर्जन का कार्य पूरी तरह से बंद हो जाता है और कुछ दिन बाद से पौधा मरने लगता है। यही कारण है कि दवा डालने के बाद खेत में पानी चलाने के लिए कंपनियां कहती हैं, ताकि अच्छी नमी की स्थिति में खरपतवार अधिक भोजन करेंगे और उत्सर्जन नहीं होने की स्थिति में जल्दी मरेंगे। यदि हम नॉमिनी या अडोरा का इस्तेमाल यूरिया के साथ मिलाकर छिट्टा लगाकर करेंगे तो दवा यूरिया के साथ ज़मीन पर चली जाएगी, पत्तियों पर दवा नहीं ठहरेगी, जिससे पत्तियों का रोम छिद्र नहीं बंद होगा और दवा बिल्कुल काम नहीं करेगी। इसलिए इन दवाओं का इस्तेमाल केवल पानी छिड़काव के रूप में ही किया जा सकता है, यूरिया के साथ मिलाकर नहीं किया जा सकता है। यूरिया के साथ मिलाकर छिट्टा लगाने से कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा, चाहे कितना भी आप डोज बढ़ा लेंगे। तो किसान भाइयों, नॉमिनी या अडोरा का इस्तेमाल केवल स्प्रे के रूप में करें, यूरिया आदि के साथ मिलाकर कदाप प्रयोग न करें। किसान भाइयों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।